बोजपुरी की जानी मानी अभिनेतरी बन चुकी हैं डिमपल सिंग आज कल आप डिमपल सिंग को बड़े बोजपुरिया स्टार्स के साथ देख रहे होंगे लेकिन कभी एक वक्त था जब वो खेसारी लाल यादों की बहुत चहीती हुआ करती थी लेकिन अचानक इन दोनों में ऐसा क्या हो गया कि डिमपल सिंग ने किनारा काट लिया खेसारी लाल यादों के साथ और अब ना उनके साथ किसी एल्बम में नजर आती हैं और ना ही उनके साथ कोई वीडियो करती हैं और साथ ही साथ उन्हें इंस्टाग्राम से अनफॉलो भ कैसे हुआ डिमपल सिंग पवन सिंग के साथ पहली बार आई मिठा मिठा बाते कमरिया में और ये गाना सुपर डूपर हिट हो गया आज ये गाना 80 मिलियन बहुत चुका है लेकिन क्या वजह रही कि डिमपल पवन सिंग की आज एक चहीती बनी हुई है और खेसारी लाल य कि काजल रागवानी के बाद डिमपल ने भी खेसारी लाल यादों को अनफॉलो कर दिया इंस्टाग्राम एकाउंट से और इसके पीछे वजह ये ही बताई गई कि काजल रागवानी और डिमपल दोनों भोजपूरी में और जादा काम करना चाहती थी और भी एक्टरों के साथ काम करना चाहती थी जो कि इसके पीछे यही वजह बताई जा रही है कि खेसारी लाल यादों को नागवार गुजर रही थी और इसी बीच इन दोनों की इन ही बातों को लेकर इन दोनों का खेसारी से कॉन्फिक्ट हुआ है जगड़ा हुआ है और इस वजह से ही ये द काने में पफार्म भी कर रही हैं राजा और अंकुर के साथ तो आपने दिखा ही होगा और प्रवेस लाल यादो रितेश पांडे अर्विन दकेला कलू और पवन सिंग जी हां पवन सिंग के मिठा मिठा बाते कमरिया के हिट हो जाने के बाद डिमपल सिंग का जो रुद्बा है भोजपुरी इंडस्ट्री में और बढ़ गया है और सुनने में आ रहा है कि हो सकता है रितेश पांडे के साथ ये एक फिल्म करती भी नजर आ जाएं खैर वैसे भी ऐल्बमों की पहली पसंद है स्टेश शो की भी पहली पसंद डिमपल सिंग है डिमपल सिंग के कई ने उस वक्त मदद की जब डिमपल सिंग को सक्त जरूरत थी कि वो खेसारी को छोड़ चुकी थी और तब उनकी मदद पवन सिंग ने की और उनके केरियर का उन्हें वो गाना दिया जो आजकल सभी की जुआ पर वैसे डिमपल सिंग की गानों को भी लोग बहुत पसंद कर बोज पूरी जगत की होट और मसाले दार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं है